ओम जय श्री हरि विष्णु, जय माता रानी। दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, आज Guru Pushya Yog है। शाम को पाँच बजकर चौवालीस मिनट तक Guru Pushya Yog रहेगा। इस पूरे दिन में, मतलब आज के पूरे दिन में आप कोई भी शुभ कार्य करते हैं तो उसका फल आपको बहुत शीघ्र प्राप्त होता है और जन्म जन्मांतर तक आज के दिन किए गए शुभ कर्मों का फल प्राप्त होता है। इसलिए आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण है। तो Guru Pushya Yog से संबंधित कुछ उपाय मैंने कल की वीडियो में आपसे शेयर किए थे। कुछ ज़रूरी बातें जो आपसे उस वीडियो में मैंने शेयर नहीं किया था, वो सभी बातें मैं आपसे आज की वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो आज की वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि Guru Pushya Yog से संबंधित है। बहुत कम ये योग आता है, मतलब वर्ष भर में दो या तीन बार Guru Pushya Yog का शुभ संयोग हमें प्राप्त होता है। और आज Guru Pushya Yog के साथ ही अमृत सिद्धि योग, सर्वार्थ सिद्धि योग का भी शुभ और दुर्लभ संयोग आपको प्राप्त हो रहा है। तो इतने सारे शुभ संयोग जब आपको प्राप्त हो रहे हैं तो बिल्कुल भी समय व्यर्थ नहीं करना चाहिए। जितना हो सके आज शुभ कार्य करना चाहिए। घर में जितनी भी परेशानियां हैं उन्हें दूर करने के लिए कुछ बहुत ज़रूरी और बहुत छोटे छोटे कार्य हैं जो हमें आज के दिन ज़रूर करने चाहिए। तो मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ ऐसी ही कुछ बहुत ज़रूरी नियम जिनका पालन मैं स्वयं भी करती हूँ और चाहती हूँ कि मेरा पूरा परिवार भी इस नियम का पालन करे। तो कल की वीडियो आपने देखी होगी तो आपको पता होगा कि उसमें कौन कौन से उपाय बताए गए हैं। नहीं देखी तो ज़रूर देख लीजिए। और हाँ, बहुत ज़रूरी है केले की जड़ धारण करना। आप सभी ज़रूर इस उपाय को कर लीजिए। कोई भी इस उपाय को कर सकता है, मतलब ज़रूरी नहीं है इसके लिए कि आप अपनी जन्म कुंडली दिखाएं। आपका बृहस्पति कैसा भी हो, आप केले की जड़ धारण कर सकते हैं। अपनी परेशानियों को दूर करने का ये सबसे सस्ता और सबसे सुलभ उपाय है, क्योंकि घर के आसपास कहीं भी केले का पौधा मिल जाता है। आप वहां से थोड़ी सी जड़ लाकर उसका पंचोपचार विधि से पूजा करके और धारण कर सकते हैं। और ये उपाय मैंने आपको कल की वीडियो में ही बता दिया है, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो ज़रूर देखिए, क्योंकि पूरी विधि उसी वीडियो में है। और हाँ, अगर आप कोई रत्न धारण करते हैं, मतलब कोई रत्न आपने धारण कर रखा है, जैसे कि अगर आपने पुखराज धारण कर रखा है या फिर आप माणिक धारण करते हैं या मूंगा धारण कर रखा है, मतलब कोई भी रत्न अगर आप धारण करते हैं, रुद्राक्ष धारण करते हैं, तो उस रत्न को आज उतार कर और गंगा जल से थोड़े से कच्चे दूध से धोकर साफ करके शुद्ध करके और धूप दीप दिखाकर और उसके बाद दोबारा धारण कर लीजिए। इससे क्या होगा, इससे आपके रत्न में एक नई एनर्जी, एक नई ऊर्जा का संचार होता है। आज का दिन बहुत श्रेष्ठ है, इसलिए आज के दिन अगर आप अपने रत्नों को और रुद्राक्ष को धोते हैं, साफ करके पंचोपचार विधि से पूजा करते हैं, फिर दोबारा धारण करते हैं, तो उनसे दोबारा आपको उतना ही फल यानी कि नए जैसा फल प्राप्त होता है, रिचार्ज हो जाते हैं, नई शक्ति उनमें आ जाती है। सोने या चांदी की अंगूठियां धारण करते हैं, मोती धारण करते हैं, चाहे गले में या हाथों में, तो आप ज़रूर आज के दिन उन्हें धोकर और पंचोपचार विधि से पूजा करके और दोबारा धारण कर लीजिए। और हाँ, ये कार्य आप कब तक कर सकते हैं? शाम को पाँच बजकर चौवन मिनट तक, मतलब पूरा दिन पड़ा है आपके पास, किसी भी दिन कर सकते हैं।
इसके अलावा घर के मंदिर में आज विधि विधान से पूजा जरूर करनी चाहिए। तो घर में जो भी धातु की मूर्तियां हैं, मतलब जो भी आपने घर में धातु के विग्रह रखे हुए हैं, चाहे लक्ष्मी गणेश का या फिर ठाकुर जी का या फिर कोई भी मूर्ति जो आप धातु में रखते हैं, जैसे कि सोने या चांदी की मूर्ति हो या फिर पीतल की मूर्ति हो, अष्ट धातु की मूर्ति हो, या फिर जैसे घर के मंदिर में आप चांदी का सिक्का रखकर पूजा करते हैं, लक्ष्मी गणेश के चांदी के सिक्के होते हैं जो बहुत से लोग घर के मंदिर में रखते हैं और उनकी पूजा करते हैं। तो इस प्रकार से चांदी के सिक्के हो या फिर कोई भी धातु की मूर्ति हो तो उनको आज आप पंचामृत से अभिषेक करके और धूप दीप दिखाकर पूजा कीजिए। मतलब आज सभी मूर्तियों का अभिषेक करना है, इस बात का ध्यान रखिए। और हाँ, कई भक्तों के प्रश्न आए हैं कि जो केले की जड़ हमने पहले से धारण कर रखी है उसका क्या करना है। देखिए, अगर आपने पहले से केले की जड़ धारण कर रखी है तो आज सिर्फ उसको अपने गले से उतार कर और उसे धो दीजिए, जल से धो दीजिए, थोड़ा सा कच्चा दूध या फिर गंगा जल के छींटे दे दीजिए, फिर उसको धूप दीप दिखाकर मतलब पूजा कर लीजिए पंचोपचार विधि से और दोबारा धारण कर लीजिए। मतलब उसे ही आप दोबारा रिचार्ज कर सकते हैं, दूसरा नया बदलने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन जिन लोगों ने केले की जड़ धारण नहीं कर रखी है आज जरूर धारण कर लीजिए, ताकि किसी भी प्रकार की परेशानी जो आपके जीवन में बनी रहती है, हमेशा आप लोगों के कमेंट्स आते हैं कि धन प्राप्ति में बाधाएं हैं, संतान की प्राप्ति नहीं हो रही है, विवाह नहीं हो रहा है या बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, तो इस प्रकार के कमेंट्स जो आपके आते हैं उन सभी समस्याओं का समाधान है केले की जड़। ये बहुत महत्वपूर्ण है। आज प्रयास कीजिए कि घर के आसपास कोई केले का पौधा हो तो लाकर जरूर धारण कर लें। और हाँ, जैसे कि आप अपने घर में पोटली रखते हैं, धनवर्षा पोटली बनाकर रखते हैं, तो आज आप अपनी तिजोरी में धूप दीप दिखाकर पूजा कर लीजिए। जो भी आपके पास पोटली है उसे खोलना नहीं है, देखना नहीं है, जो भी आपने रखा है वहीं रहने दीजिए, उसी स्थान पर धूप दीप दिखाकर और पूजा कर लीजिए। ये कार्य आपको जरूर करना है। और इसी प्रकार से अगर आपके घर में शंख है तो शंख का भी अभिषेक कर लीजिए, धूप दीप दिखाकर पूजा कर लीजिए। क्योंकि देखिए, शंख को माँ लक्ष्मी का स्वरूप माना गया है। दक्षिणावर्ती शंख अगर आपके घर में है या मोती शंख अगर आपके घर में है तो अत्यंत ही श्रेष्ठ है ये। बस आप इसे समय समय पर अभिषेक करके और पूजा करते रहेंगे तो आपके घर में कभी भी आर्थिक तंगी नहीं होती है। देखिए, घर में सारी चीजें होती हैं, पूजा के स्थान पर आप लोग हर चीज रखते हैं, लेकिन सही समय पर, मतलब समय समय पर अगर आप उनका अभिषेक नहीं करते हैं और सही विधि से उनकी पूजा नहीं करते हैं, जैसे कि घर में श्री यंत्र है या फिर शंख है या फिर कोई भी विग्रह है, अगर आप समय समय पर उनका अभिषेक ना करें, पूजा ना करें, तो आपको उसका कोई प्रभाव देखने को ही नहीं मिलता है। वही विग्रह अगर आप समय समय पर पूजा करते रहेंगे, उनके सामने मंत्रों का जप करते रहेंगे, तो उनमें ऊर्जा आती है, शक्ति आती है और उसका प्रभाव फिर आपके घर में देखने को मिलता है। हर प्रकार से वही देवी देवता आपकी सुरक्षा करने लग जाते हैं अगर आप उनका सही समय पर और सही विधि से पूजन करते हैं तो। तो इन बातों का ध्यान रखिए, जब भी भी ऐसे शुभ योग आते हैं तब तो विशेष रूप से उनकी पूजा आराधना करनी चाहिए। और Guru Pushya Yog है तो प्रयास कीजिए कि आप घर में एक शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित करके और माँ लक्ष्मी और श्री हरि विष्णु के सामने विष्णु सहस्त्रनाम और श्री सूक्त का पाठ करें।
देखिए, ये बहुत ज़रूरी है आज के दिन मंत्रों का जप करना। जो आप मंत्र जप करते हैं वो हमेशा के लिए संचित हो जाते हैं। तो आज के दिन अधिक से अधिक संख्या में मंत्रों का जप कीजिए। आप किसी भी मंत्र का जप कर सकते हैं, अपने इष्ट देवता के मंत्रों का जप कर सकते हैं, गुरु के मंत्रों का जप कर सकते हैं, जिससे अगर आपने दीक्षा ली हुई है तो कोई मंत्र आपको मिला हुआ है, गुरु मंत्र मिला है, उस मंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जप कर सकते हैं। और श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की तो आज विशेष रूप से पूजा हर गृहस्थाश्रमी को करनी चाहिए, क्योंकि देखिए पालन पोषण तभी संभव है जबकि आपके पास धन हो, आर्थिक स्थिति अच्छी हो, तभी आप धर्म भी कर सकते हैं। अपने घर की व्यवस्था ठीक से चलाने के बाद ही आप धर्म कर सकते हैं। इसलिए घर की व्यवस्था ठीक से चले इसके लिए लक्ष्मी नारायण की विशेष रूप से आराधना कीजिए, मंत्रों का जप कीजिए। श्री हरि विष्णु के किसी भी मंत्र का जप आप कर सकते हैं। अगर आपके पास विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करने का समय ना हो तो कोई भी मंत्र जप कर सकते हैं। इसके साथ ही श्री सूक्त का पाठ कर सकते हैं या माँ लक्ष्मी के भी किसी छोटे से मंत्र का जप कर सकते हैं। अधिक से अधिक संख्या में जप करने का प्रयास कीजिए। और हाँ, अगर आप किसी भी प्रकार की परेशानी में हैं, जैसे कि आप धन प्राप्ति की कामना रखते हैं, संतान प्राप्ति की कामना रखते हैं, विवाह की मनोकामना रखते हैं, मतलब कोई भी ऐसी परेशानी जो काफ़ी समय से आपके जीवन में बनी हुई है लेकिन बहुत प्रयास करने के बाद भी आपको उस परेशानी से मुक्ति नहीं मिल रही है, तो आज का दिन बहुत विशेष है। आज के दिन आप क्या कीजिए, शाम के समय या पूरे दिन में कभी भी भगवान श्री हरि विष्णु के सामने शुद्ध घी का एक दीपक जला लीजिए और भगवान श्री हरि विष्णु से प्रार्थना कीजिए कि आपके जीवन में जो परेशानी है वो दूर हो। मतलब आप पूजा कर लीजिए पंचोपचार विधि से, फिर अपने मन की कामना कीजिए और वहीं बैठकर विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कीजिए। देखिए, विष्णु सहस्त्र नाम एक ऐसा पाठ है जिस पाठ को करने से जीवन की किसी भी प्रकार की समस्या हो उससे मुक्ति मिल सकती है। मतलब बड़ी से बड़ी परेशानी उसका भी समाधान मात्र विष्णु सहस्त्र नाम के पाठ से हो सकता है। तो विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ आज से प्रारंभ कीजिए, कम से कम इक्कीस दिन तक, इकतालीस दिन तक लगातार कीजिए। वैसे तो नियमित तौर पर अपना ही लीजिए कि आप प्रतिदिन चौबीस घंटे में, मतलब पूरे दिन में कभी भी एक बार विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ अवश्य करेंगे। इसके साथ ही श्री सूक्त का पाठ भी ले लीजिए, जैसे कि एक बार विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ, उससे पहले श्री सूक्त, उसके बाद श्री सूक्त, मतलब श्री सूक्त से संपुटित कर लीजिए विष्णु सहस्त्र नाम को। और इस पाठ को रोज कीजिए, प्रतिदिन कीजिए, नियमित तौर पर कीजिए। एक नियम के तौर पर करेंगे तो इकतालीस दिन कम से कम कीजिए। और अगर आप श्रद्धावान हैं, भगवान श्री हरि विष्णु में आपकी आस्था है, भक्ति करना चाहते हैं, भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा सदैव पाना चाहते हैं, तो प्रतिदिन नियम कर लीजिए कि हर रोज एक बार विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ अवश्य करेंगे। अब मान लीजिए कि नहीं कर पाते हैं, रोज स्वयं से पढ़ नहीं पाते हैं, तब क्या करें? देखिए, वैसे तो बहुत जल्दी मैं आपको बताने वाली हूँ कि किस प्रकार से आप स्वयं से भी बहुत आसानी से विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर सकते हैं, लेकिन तब तक के लिए मैं आपसे कहूँगी कि आप लोग अगर पढ़ नहीं पाते हैं तो सुन लीजिए, मतलब सिर्फ मोबाइल पर चलाकर सुन लीजिए, इतने से भी आपको लाभ मिलेगा। लेकिन पाठ करते समय भगवान श्री हरि विष्णु का अपने मन में ध्यान रखिए, लक्ष्मी नारायण का मन में ध्यान कीजिए, शांत बैठ जाइए और विष्णु सहस्त्र नाम के पाठ को सुन लीजिए। सुनने मात्र से भी आपकी इच्छाएं पूर्ण होने लग जाती है, जीवन में बदलाव होने लग जाता है। तो ये कार्य आप आज से शुरू कर सकते हैं, लगातार इकतालीस दिन तक तो जरूर कीजिए।
और कई भक्तों के प्रश्न आ रहे हैं कि विष्णु सहस्त्र नाम की वीडियो अपलोड करूं, तो देखिए जैसे ही समय मिलता है मैं ये वीडियो आप लोगों के लिए ज़रूर अपलोड करूंगी। और हाँ, Guru Pushya Yog में गाय को गुड़ और रोटी ज़रूर देनी चाहिए। तो आप रोटी ले लीजिए, मतलब रोटी बना लीजिए, उसमें आप गुड़ रख दीजिए, थोड़ी सी हल्दी डाल दीजिए, अगर आपके पास केले हों तो केला उसमें रख सकते हैं, और ये किसी गाय को खिला दीजिए। इसके साथ ही चींटियों को शक्कर और आटा ज़रूर डाल दीजिए और पक्षियों के निमित्त जल की व्यवस्था कीजिए। अपनी छत पर भी आप किसी पात्र में जल भर कर रख सकते हैं, हल्दी और चावल मिश्रित करके पक्षियों के निमित्त रख सकते हैं। और कुत्ते अगर घर के आसपास रहते हो तो कुत्तों को भी कुछ न कुछ खाने के लिए ज़रूर दीजिए। दूध दे सकते हैं, ब्रेड दे सकते हैं, रोटी दे सकते हैं, मतलब जो भी आपके पास उपलब्ध हो दूसरे जीवों के खाने की व्यवस्था कीजिए। किसी भूखे व्यक्ति को भोजन करा सकते हैं। घर के आसपास कोई मंदिर है तो वहां जाकर कुछ पूजा की सामग्रियों का दान कर सकते हैं, जैसे कि कपूर का दान कर सकते हैं, घी का दान कर सकते हैं। आज का दिन बहुत श्रेष्ठ है, किए गए दान आपको जन्म जन्मांतर तक प्राप्त होंगे। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपके लिए अवश्य उपयोगी होगी और कल की वीडियो भी ज़रूर देख लीजिए, उसमें कई ऐसे उपाय बताए गए हैं जो आप बहुत आसानी से कर पाएंगे और आपके लिए बहुत लाभदायक हैं। और हाँ, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि दूसरे लोगों को भी इस वीडियो का लाभ प्राप्त हो। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।